आज की इस वीडियो में जानेंगे गले में गांठ की तरह दिखने वाले इस हिस्से का नाम क्या है और इसका काम क्या है। क्या ये सिर्फ पुरुषों में ही देखा जाता है या फिर महिलाओं में? इसका नाम क्या है और साथ ही साथ इसका बॉडी में काम क्या होता है, इसके बिना हमारे जो है ज़िंदगी में क्या कमी आ सकती है, वो सारे के सारे जानकारी से एक वीडियो में बताएंगे। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि गले में गांठ की तरह दिखने वाले इस हिस्से का नाम और इसे का काम क्या है। पुरुषों में ही पाया जाता है ऐसा कहा जाता है, लेकिन आगे हम आपको बताएंगे कि ये और भी किन उम्र के बच्चों में पाया जाता है। कुछ लोगों में इसका आकार बड़ा हो जाता है, कुछ लोगों में इसका आकार छोटा रहता है। आज वो भी हम क्लियर करेंगे। देखिए, गले में गांठ की तरह दिखने वाले इस हिस्से को सभी ने देखा होगा। कभी सोचा है कि यह शरीर में क्यों और इसका काम क्या है और इसे कहते क्या है? दरअसल बात यह है कि गले में इस उभार वाले हिस्से को हम क्या कहते हैं, तो एडमस कहते हैं। एडमस एपल्स दोनों नाम है, एडमस एप्पल कहते हैं। आप सोचेंगे कि एडमस तो कहते हैं, लेकिन एपल्स का मतलब तो सभी जानते हैं सेब होता है। तो आगे हम इसकी कहानी बताएंगे कि इसका नाम एडमस एप्पल ही क्यों पड़ा। देखिए, कई लोग इसे आम भाषा में कौवा या tetua कहते हैं। ऐसे तो आप लोगों ने सुना होगा कि नहीं कहता कि मैं तुम्हारा tetua दबा दूंगा, तो इसे tetua ही कहा जाता है, यानी कि ये इसे अगर दबा दिया जाए तो आदमी की मृत्यु हो जाएगी। आज जानिए शरीर में इसका होने से इंसान को क्या फायदा हो सकता है। आगे हम आपको बताएंगे। उससे पहले रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर दीजिएगा। चलिए हम आपको बता दें कि इसका पहले इसका नाम और काम समझ लेते हैं। देखिए, ये आप जो देख रहे हैं इसी को हम क्या कहते हैं, एडम्स एप्पल कहते हैं। एडम्स एप्पल कहते हैं। ये यहाँ पर होता है, बीच वाले हिस्से में होता है, ठीक है। अब ये बात बताते हैं कि विज्ञान की भाषा में इसे एडम्स एप्पल कहते हैं। जब हम हम जब भी कुछ खाते या पीते हैं या बोलते हैं, इसमें मूवमेंट होता है। ये क्या कहता है, आगे पीछे घूमता रहता है, जो गर्दन पर आसानी से देखा जा सकता है। गर्दन में इसका उभार टीन एज में आता है, मतलब सत्रह अठारह साल के बाद जो होता है इसकी मतलब ये जो आकार में जो होता है बढ़ने लगता है और ये दिखने लगता है। गर्दन में एक वॉइस बॉक्स यानी लैरिंक्स होता है, जिसके कारण ही इंसान कुछ बोल पाता है। एडम्स एप्पल इस वॉइस बॉक्स को एक कवर की तरह सुरक्षित रखने का काम करता है। एडम्स एप्पल क्या करता है, जो बॉक्स होता है, वॉइस बॉक्स होता है, उसको यह क्या करता है, घेरे रहता है, ठीक है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ता है वैसे वैसे इसका आकार भी बढ़ता जाता है। और ये क्या करता है, उसको एडम्स जो होता है वो वायरस बॉक्स होता है, वॉइस बॉक्स लैरिंक्स होता है, उसको ये कवर किए रहता है, ठीक है। आगे हम बताते हैं कि जब भी कुछ इंसान बोलता है तो गर्दन के ऊपर नीचे तो होता ही रहता है, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि ये सिर्फ पुरुषों में देखा जाता है। लेकिन आज हम आपको प्रूफ के साथ दिखाएंगे। ये देखिए एक महिला है और इसके गर्दन में भी ये एडम एप्पल्स हैं, ठीक है ना। एडम एप्पल जो होता है ये गर्दन में ही होता है, लेकिन ये पुरुषों के साथ साथ महिलाओं में भी होता है, लेकिन महिलाओं में ये कम देखा जाता है। ज़्यादातर लोगों में यह भ्रम है कि एडम्स एप्पल सिर्फ पुरुषों में पाया जाता है, महिलाओं में नहीं, लेकिन ऐसा नहीं है, यह हर इंसान में पाया जाता है। लेकिन महिलाओं के मामले में यह साफ तौर पर नहीं दिखता है, इसीलिए समझा जाता है कि इनमें नहीं पाया जाता है। और बहुत सारे ऐसे आपको मिल जाएंगे, ये देख रहे हैं ना, सब महिलाएं हैं, इसके में इसमें भी दिखा जा रहा है। आज आपको बताएंगे कि ये देखिए लैरिंक्स होता है, ठीक है ना, इसी को यह ढका रहता है और इसी को ढकने के काम जो होता है एडम्स एप्पल करता है। थायराइड यहीं पर होता है और वोकल कॉर्ड भी यहीं पर बगल में होता है, ठीक है। आगे हम आपको बता दें कि इसका नाम एडम्स एप्पल ही क्यों रखा गया। देखिए, इसे आप जो समझे कि एप्पल्स का मतलब सेब होता है, तो सेब से ही इसकी कहानी जुड़ी हुई है। दरअसल ये बात है कि बड़ा सवाल है कि tetua का नाम एडम्स एप्पल ही क्यों रखा गया। कहा जाता है कि इसका कनेक्शन जो है एडम और ईव के बगीचे से। एडम एक व्यक्ति था जिसका एक बगीचा था, वो बड़ा आदमी था। उनके बगीचे में सेब के कई पेड़ थे। मान्यता है कि बगीचे में लगे सेब के पेड़ में एक ऐसा फल भी था जिसे नहीं खाया जाता था, ठीक है ना, यानी देख रहे नहीं खाया जाता था। एडम ने वही फल खा लिया था और वो उनके गले में फंस गया। इसी घटना के कारण इनका नाम एडम्स एप्पल पड़ गया। मतलब वो आदमी था एडम, एडम नाम का आदमी था, वो उसके बगीचे में बहुत सारे एप्पल थे, लेकिन उस एप्पल में से बहुत एक मतलब उस फल में जो बगीचे में जो बहुत सारे फल थे उसमें से एक फल ऐसा था जिसको कभी नहीं खाया गया था। उसी सेब को एडम ने खा लिया और उसके गले में जाकर फंस गया, तो उसका नाम उस समय से एडम्स एप्पल कहा जाने लगा। आगे हम आपको ये भी बताएंगे कुछ लोगों में इसका आकार बड़ा क्यों होता है। कभी-कभी देखा जाता है कि पुरुषों में खास करके इसका आकार बड़ा हो जाता है, लेकिन महिलाओं में ये नहीं दिखती है, तो उसको कहा जाता है कि नहीं होती है। ये देखिए फेमस सिंगर है, आप इनका नाम जानते ही होंगे, अगर आप जानते हैं तो नीचे कमेंट कीजिए। ये देखिए इसका एडम्स एप्पल कितना और कितना अट्रैक्टिव लगता है, ये अट्रैक्टिव दिखने का ही कारण इसका है। और आगे हम आपको बता दें कि कुछ लोगों में इसका आकार सामान्य से बड़ा होता है। कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? विज्ञान कहता है कि इसका आकार सामान्य से ज्यादा या बड़ा होने की वजह है टिश्यूज। जब एडम्स एप्पल के चारों ओर अधिक टिश्यूज विकसित हो जाते हैं तो इसका आकार बड़ा हो जाता है। टिश्यूज जानते हैं, नहीं जानते हैं तो अगले हम वीडियो में आपके इसका पर्सनल एक वीडियो बना देंगे। एक्सपर्ट कहते हैं कि अनुवांशिक कारणों में से भी इसका सामान्य से बड़ा हो सकता है। अनुवांशिक कारण मतलब आपके पिता को होता है तो इसके कारण आपको भी हो सकता है। हालांकि ऐसा होने पर सर्जरी की मदद से इसे छोटा किया जा सकता है। सर्जरी अगर आप करवाते हैं तो छोटा भी हो सकता है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि एडम्स एप्पल का आकार सामान्य से बड़ा है तो डॉक्टर की सलाह ले, इसे यह समझ पाएंगे कि क्या यह वाकई में ऐसा है या नहीं है, ठीक है। ये देखिए जहां पर होता है एडम्स एप्पल। आगे हम आपको ये सारे सारे कहानी तो हम इस तरह की वीडियो में हम आपको बताते ही रहते हैं, लेकिन आगे और भी वीडियो आप देखना चाहते हैं तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, तो इस तरह की और भी एजुकेशनल वीडियो आपको मिलते रहेंगे। इस चैनल पर सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल वीडियो ही बनाए जाते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।